हेलो बच्चों, how are you? बच्चों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Directorate of Education द्वारा जारी की गई Worksheet No 68 को, जो बच्चों Class 6 to 8 के लिए है। सबसे पहले बच्चों आप यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे, then अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। और बच्चों हमारी Worksheet को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आइए अब हम देखते हैं अपनी Worksheet को। हमारी जो Worksheet है बच्चों वो है Prime Minister is the most important political institution in our country. There is no direct election for the post of Prime Minister. The President appoints the leader of the party और the coalition of parties that commands a majority in the Lok Sabha as Prime Minister. However, Prime Minister may be a member of any of houses of Parliament. बच्चों, there are two houses in our Parliament, Lok Sabha and Rajya Sabha. Now, uh, powers of Prime Minister. The Prime Minister is the head of the government. He chairs the cabinet meetings. Prime Minister जो है हमारी गवर्नमेंट का हेड होता है, वही हमारी कैबिनेट मीटिंग्स का चेयरमैन भी होता है। He coordinates the work of different department and ministers. His decision are final in case disagreements arise between departments. अगर डिपार्टमेंट्स के बीच में कोई भी डिसएग्रीमेंट है, अगर वो किसी भी निर्णय पर नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर का जो डिसीजन होता है, निर्णय होता है, वो फाइनल होता है। All ministers work under his leadership. जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं वो सारे प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप के अंडर ही काम करते हैं। When the Prime Minister quits, the entire minister, uh, ministry quits. अगर प्राइम मिनिस्टर अगर अपना इस्तीफा देता है तो उसके सारे मंत्री अपना इस्तीफा दे देते हैं। Thus, if the cabinet is the most powerful institution in India, within the cabinet it is the Prime Minister who is the most powerful. अगर हमारे कंट्री में, इंडिया में कैबिनेट मोस्ट पावरफुल है तो उस कैबिनेट के अंदर प्राइम मिनिस्टर सबसे पावरफुल मेंबर है। नाउ बच्चों अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर बच्चों हमें प्राइम मिनिस्टर्स की लिस्ट दी गई है कि इंडिया में कौन कब तक प्राइम मिनिस्टर रहा है, उसका जो टाइम पीरियड है वो कितना रहा है। आइए हम देखते हैं।
सबसे पहले बच्चों पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो 15 अगस्त 1947 टू 27 मई 1964 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे थे। उसके बाद श्री गुलजारी लाल नंदा, जिन्होंने 27 मई 1964 टू 9 जून 1964 तक एज अ प्राइम मिनिस्टर काम किया। नेक्स्ट श्री लाल बहादुर शास्त्री 9 जून 1964 टू 11 जनवरी 1966 तक वो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर रहे। नेक्स्ट श्री गुलजारी लाल नंदा दोबारा प्राइम मिनिस्टर बने हमारे, जो 11 जनवरी 1966 टू 24 जन 1966 तक रहे। आफ्टर that Shrimati Indira Gandhi, जो 24 जन 1966 टू 24 मार्च 1977 तक हमारी प्राइम मिनिस्टर रही। उसके बाद श्री मोरारजी देसाई 24 मार्च 1977 टू 28 जुलाई 1979 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। After that Shri Charan Singh 28 July 1979 to 14 Jan 1980 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों दोबारा श्रीमती इंदिरा गांधी 14 जैन 1980 टू 31 अक्टूबर 1984 तक हमारी प्राइम मिनिस्टर रही। उसके बाद श्री राजीव गांधी, जो इंदिरा गांधी के बेटे थे, वो 31 अक्टूबर 1984 से सेकेंड दिसंबर 1989 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद विश्वनाथ प्रताप सिंह सेकेंड दिसंबर 1989 टू 10 नवंबर 1990 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद श्री चंद्रशेखर टेंथ नवंबर 1990 टू ट्वेंटी फर्स्ट जून 1991 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद Shri P V Narasimha Rao twenty first June 1991 to sixteen May 1996 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों श्री अटल बिहारी वाजपेयी सिक्सटीन मई 1996 टू 1 जून 1996 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों Shri H D Deve Gowda first June 1996 to twenty first April 1997 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद इंद्र कुमार गुजराल twenty first April 1997 to nineteen March 1998 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों दोबारा श्री अटल बिहारी वाजपेयी हमारे प्राइम मिनिस्टर बने 19 मार्च 1998 टू 22 मई 2004 तक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों श्री मनमोहन सिंह ट्वेंटी सेकेंड मई 2004 टू सिक्सटीन मई 2014 तक वो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे। उसके बाद बच्चों श्री नरेंद्र मोदी सिक्सटीन मई 2014 से लेकर अब तक वो हमारे वर्तमान के प्रधानमंत्री हैं। एट प्रेजेंट वो हमारे अब भी प्रधानमंत्री हैं। बच्चों ये थी हमारी लिस्ट प्राइम मिनिस्टर्स की। अब हम देखते हैं अपने क्वेश्चंस।
हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, I was the only female prime minister of independent India till date, guess my name. यहाँ पर आपको बताना है जो आज तक फीमेल एक ही प्राइम मिनिस्टर बनी है, उसके बाद फीमेल प्राइम मिनिस्टर दोबारा नहीं बनी है। तो बच्चों इसका आंसर है श्रीमती इंदिरा गांधी, जो 24 जैन 1966 टू 24 मार्च 1977 तक हमारी प्राइम मिनिस्टर रही थी। वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनी थी हमारी 14 जैन 1980 टू 31 अक्टूबर 1984 तक। नाउ बच्चों हमारा सेकंड क्वेश्चन है, I serve the nation as a prime minister for 10 years while being the member of Rajya Sabha. Find out my name with the help of your family members. बच्चों यहाँ पर आपको बताना है कि वो कौन से प्राइम मिनिस्टर थे जिन्होंने 10 साल तक प्राइम मिनिस्टर रहे और वो राज्यसभा के मेंबर भी। तो बच्चों इसका जो आंसर है वो है श्री मनमोहन सिंह। अब बच्चों अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, suppose you were the current prime minister of India and India is facing corona virus pandemic, what step would you have taken to stop this pandemic? बच्चों यहाँ पर आपको बताना है कि अगर आप देश के प्रधानमंत्री होते तो इस टाइम पे हमें कोरोना वायरस को फेस करना पड़ रहा है, तो इस कोरोना वायरस को रोकने के लिए, इस पेंडेमिक को रोकने के लिए आपको कौन-कौन से ज़रूरी स्टेप्स हैं जो उठाते। सो बच्चों हमारा answer, if I were the prime minister of India I would take the following steps to stop the pandemic. Expand, train and deploy our public health force. Implement a system to find every suspect cases. Ramp up testing capacity. Help needy and poor people. Identify and adopt a key facility that will use to treat isolated patients. बच्चों जो मैं स्टेप्स उठाती वो होते कि मैं, अ, एक्सपेंड करती, अपनी हेल्थ फोर्स को बढ़ाती, उनको ट्रेन करती ताकि वो पब्लिक की सेवा कर सकें। एक ऐसा इम्प्लीमेंट करती सिस्टम जिससे कि जो सस्पेक्टेड केसेस हैं उनको मैं इजीली पता लगा सकूं। टेस्टिंग कैपेसिटी को बढ़ा देती, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट कराती। जो पुअर एंड नीडी पीपल हैं उनकी हेल्प करना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस पेंडेमिक के दौरान सबसे ज़्यादा नुकसान उनको हुआ है। और ऐसी फैसिलिटीज़ को एडॉप्ट करती, आइडेंटिफाई करती और उनको एडॉप्ट करती जिससे कि जो आइसोलेटेड पेशेंट्स हैं उनको अच्छे से ट्रीट किया जा सके।
अब बच्चों हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, collect some more information about your favourite prime minister with the help of your family members and write an article on it. यहाँ पर बच्चों आपको अपने फेवरेट प्राइम मिनिस्टर के प्राइम मिनिस्टर को बताना है कि आपका फेवरेट प्राइम मिनिस्टर कौन है और उसके ऊपर बच्चों आपको आर्टिकल लिखना है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके। यहाँ पर बच्चों आपको अपने फेवरेट प्राइम मिनिस्टर को बताना है, जैसे मेरा प्राइम मिनिस्टर है फेवरेट श्री नरेंद्र मोदी। आइए देखते हैं अपना answer. My favourite prime minister is Shri Narendra Modi. Shri Narendra Modi was born on 17 September 1950 in a Gujarati Hindu family of grocers in Vadnagar, Mehsana district. As a child, Modi helped his father sell tea at the Vadnagar railway station and said that he later ran a tea stall with his brother near a bus terminal. In 2014, he led his party to victory in Lok Sabha elections, lower chamber of the Indian Parliament, after which he was sworn in as Prime Minister of India. Prior to this, he had served as Chief Minister of Gujarat state in Western India from 2001 to 2014. बच्चों उन्होंने गुजरात स्टेट के एज ए चीफ मिनिस्टर 14 साल उन्होंने वहाँ पर अपनी सेवाओं को दिया है और अब वो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं। बच्चों जैसा कि ये बताया, उन्होंने अपने पिताजी के साथ मिलकर चाय बेची है रेलवे स्टेशन पर। उसके बाद उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ मिलकर बस टर्मिनल पर चाय का स्टॉल भी लगाया है और आज वो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं। इस चीज़ को अचीव करना अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है बच्चों, इतनी बड़ी कामयाबी को हासिल करना। तो बच्चों ये थी हमारी Worksheet No 68। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा साथ में बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी न्यू वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you, bye bye.